आज का जो palmistry का लेसन है ये प्रोफेशन पे होगा। कौन से प्रोफेशन के लिए कैसा हाथ होना चाहिए, कैसी लाइंस होनी चाहिए, कैसे माउंट होने चाहिए, इस पे चर्चा की जाएगी। अलग अलग से प्रोफेशन डिस्कस किए जाएंगे, इसलिए आपसे निवेदन है कि अंत तक बने रहिए। Palmistry and profession. The profession of a person provide him a high social status, regard and esteem conferred by the society, and it becomes essential for the person to keep himself updated according to the developments of the world and the requirement in his career. At times, he is not able to cope up with his work and gets frustrated. On the other hand, if he has a career which gives him passion, inclination and interest to grow financially and in status, he enjoys his work. In such a situation, with proper palm analysis, guidance can be provided to the person as to which profession he should select for his career, though the list of profession is endless and there are many new professions also that are making their inaugural appearance. It is not possible to discuss each profession. Analyzed in this chapter are certain professions that are in high demand in today's scenario. The rest of the profession can be analyzed by putting together the various combinations of palm and as explained in the previous chapters. Now we will go first, chartered accountant profession. Chartered accountant profession. The chartered accountant works in the field of business and finance, including auditing, taxation, financial and general management. To have an inclination and success in this profession, the following combination should be seen on the palm. Chartered accountant का सबसे पहले as a palmist, as a astrologer आपको क्या देखना होता है, चाहे Astrology चाहे palmistry, एक बात कॉमन है कि सबसे पहले आपको क्या देखना है। एक चार्टेड अकाउंटेंट है, he should be very good in calculation first, and he should be intelligent also.
He should have analytic capacity, क्योंकि उसने अकाउंट्स करना है, ऑडिट करना है, ऑडिट में गलतियां निकालनी है, उसका पेन गलती पे रुकना चाहिए और ये उसकी फर्स्ट प्रेफरेंस होनी चाहिए। और दूसरी कैलकुलेशन उसको अच्छे से आनी चाहिए ताकि वो कैलकुलेशन में गलती निकाल सके, या किसी का काम करना है उसके बारे में उसके बारे में उसको फाइनेंशियली भी उसके बारे में अच्छा पता होना चाहिए, फाइनेंशियल जो ग्राउंड है उसके बारे में उसका पता होना चाहिए। तो ये सारी बातें मिला के जब हम बात करते हैं तो हमें निकल के आता है कि यार बुध देख लेना चाहिए, अपने दिमाग में आएगा बुध देख लेना चाहिए और बुध का माउंट देख लेना चाहिए, बुध की उंगली देख लेनी चाहिए। ये दो बातें आपके दिमाग में आएगी। दूसरी आपकी फेट लाइन भी देख लेनी चाहिए और उसको ओवरऑल डेवलपमेंट देखनी चाहिए, क्योंकि चार्टेड अकाउंटेंट के पास तो पता नहीं किस प्रोफेशन से बंदे ने चल जाना है कि मेरा ये काम कर दो, मेरी रिटर्न भर दो, मेरी इनकम टैक्स की रिटर्न भर दो, मेरा ये ऑडिट कर दो। वो दूध की कंपनी हो सकती है, वो एक होटल का मालिक हो सकता है, वो एक गराज चलाने वाला हो सकता है, वो कार कंपनी हो सकती है, किसी भी प्रोफेशन। It means उसका overall development, well development, practically word होना चाहिए। और जो ये डिवाइन ग्रेस कौन देता है? बृहस्पति। और जो पेशेंस देता है वो सैटर्न देता है, और जो वीनस है वो भी वाइडली नॉलेज देता है। दोनों बृहस्पति और शुक्र एक देव गुरु है, एक असुर गुरु है। तो हमें इन बातों का ध्यान देना है। इसको ध्यान देने के लिए सबसे पहले आपके दिमाग में Mercury, Brihaspati, Mercury and Jupiter combination होना चाहिए। जिसका बृहस्पति और जुपिटर कॉम्बिनेशन होता है वो एक अच्छा एनालिस्ट होता है, अच्छा ज्ञानी होता है, अच्छी उसको समझ होती है। Development of the first phalange of the Mercury finger, जो पहला उंगली है, फर्स्ट फ्लैंज होता है मरकरी की फिंगर का, वो उसको प्रॉपरली डेवलप चाहिए। कोनिकल हो तो सबसे बढ़िया है, उसके तो कोई बात ही नहीं है। यदि स्क्वायर भी हो या राउंड भी हो तो भी चलता है, conical is the best. Mercury की फिंगर लंबी होनी चाहिए। और उसके बाद जो मरकरी का माउंट है वो अच्छा होना चाहिए, वेल डेवलप्ड होना चाहिए, clear from the many lines होना चाहिए। सॉलिड जो लाइन होती हैं उस पर लाइफ लाइन होती है, थोड़ी बहुत एक दो लाइन और होती हैं उस पर वो हेल्थ लाइन की स्टार्ट वहाँ से होता है, इसके अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए। और वेल डेवलप्ड प्रैक्टिकल वर्ड, उसका पूरा हाथ ओवरऑल बढ़िया होना चाहिए। Strong mount of Jupiter and Venus भी होना चाहिए, क्योंकि फाइनेंस से डील करना है, वीनस का फाइनेंस से सीधा सीधा रिश्ता है। अब यहाँ ये दिखाते हैं, हाथ एक कॉमन है, हाथ एक लिया गया है। इसमें आप देखेंगे कि जो यहाँ पे जो अमेंडमेंट होगी वो मैं आपको बताता रहूँगा, जो अमेंडमेंट होगी वो बताएंगे आपको, ठीक है जी। तो उसके लिए नंबर एक है नंबर एक है मरकरी जुपिटर कॉम्बिनेशन। ये बृहस्पति है, बृहस्पति का पर्वत है और इसमें मरकरी और जुपिटर का कॉम्बिनेशन, मरकरी का ये माउंट है। ये दोनों कॉम्बिनेशन ऐसे भी चल सकते हैं कि इसमें से कोई लाइन ड्रा करके यहाँ मिल जाए वो भी चलता है, या ये जो हेडलाइन है, ये जो हार्ट लाइन है वो यहाँ से शुरू हो जाए, इधर बृहस्पति के माउंट में चल जाए तो भी उसका कॉम्बिनेशन चल जाता है। किसी ना किसी तरीके का झुकाव भी ऐसा कॉम्बिनेशन लेके आता है। तो उसके बाद ये फर्स्ट फ्लैंज है मरकरी फिगर का, Development of the first flange of the Mercury finger. ये मरकरी फिंगर का फर्स्ट फ्लैंज है, पूरी तरह डेवलप, पूरी तरह सीधा होना चाहिए और इसमें गांठ यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, नीचे आके गांठ होनी चाहिए। उसके बाद well formed fate and Mercury lines. ये जो मरकरी लाइन है, ये फेट लाइन है, ये बिल्कुल अच्छी तरह से डेवलप होनी चाहिए ताकि उसका कंसेप्ट, अपने career का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। वेल डेवलप्ड प्रैक्टिकल वर्ल्ड, जो ये जो एरिया है बृहस्पति का माउंट है, ये प्रैक्टिकल एरिया है माउंट का। मैं आपको फिर किस दिन इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। ये जहां से आपकी सबसे पहली उंगली जो है जुपिटर फिंगर शुरू होती है और उसके नीचे जहां से अंगूठा शुरू होता है वहां तक का एरिया पूरी तरह से अच्छी तरह डेवलप होना चाहिए। ये निशानी होती है एक बृहस्पति के एक जो होते हैं चार्टेड अकाउंटेंट की, या कॉमर्स में डील करने वाले बंदे की, या ऑडिटर की, या बी कॉम एम कॉम करने वाले की। Strong mount of Jupiter and Venus, ये वीनस का माउंट है और ये जुपिटर का माउंट है, ये दोनों अच्छी भली भांति स्ट्रांग होनी चाहिए, तब व्यक्ति एक अच्छा चार्टेड अकाउंटेंट कहलाता है। उसके बाद बात आती है डॉक्टर की। अब डॉक्टर की सीधी सीधी बात, सिंपल सी बात, क्या क्या डॉक्टर चाहता है, डॉक्टर से आप क्या उम्मीद करते हैं, वैसा पहले अपने दिमाग में पिक्चर बनाओ, फिर उसको प्रैक्टिकल हाथ में देखो। A doctor is a practitioner trained in medical science and qualified to treat patient. An efficient doctor has the following combinations. सबसे पहला इंटेलिजेंस का और हाथ में शफा का, दोनों के पास क्या होना चाहिए, बृहस्पति और मरकरी अच्छा होना चाहिए। Well developed mental and practical world होना चाहिए। ये मेंटल और प्रैक्टिकल वर्ल्ड जो होता है वो बुध और चंद्रमा का मेल आपस में होता है, वहां पे होता है। और well formed line of fate and sun होनी चाहिए। सूर्य डॉक्टर का प्लैनेट है, इसलिए दोनों चीज़ें इनमें बढ़िया होनी चाहिए। स्ट्रॉन्ग माउंट ऑफ मून होना चाहिए, क्योंकि जो बृहस्पति जो चंद्रमा है उसको स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो डॉक्टर पीड़ा नहीं देख सकता, डॉक्टर ब्लड शेडिंग नहीं देख सकता। डॉक्टर ऑपरेट करते हैं, बहुत सा खून बहता है, वो नहीं देख सकता।
मरीज कराहता है बहुत बुरी तरह जब वो ट्रीट करते हैं उसको, तो वो नहीं देख सकता। सारी चीज़ों के लिए दिल पक्का होना चाहिए। Astrology में क्या बोलते हैं कि मून should be afflicted. जितना मून अफ्लिक्टेड होगा उतना डॉक्टर बढ़िया होगा, क्योंकि उसको रोते हुए इंसान देखने पड़ते हैं, उसको घबराते हुए इंसान देखने पड़ते हैं, उसको मरते हुए इंसान देखने पड़ते हैं, फिर भी वो अपना ट्रीटमेंट राजी रखता है आगे। उसको दुखी इंसान देखने पड़ते हैं, फिर भी वो ट्रीटमेंट दुख में भी पता होता है कि सामने मरीज ने चार दिन के बाद मर जाना है, फिर भी वो अपना ट्रीटमेंट देता रहता है। जब किसी का एक्सीडेंट होके बंदा पहुंचता है, टांग टूटी हुई है, बाजू टूटी हुई है, एक टांग अलग हो गई है, उसको दोबारा जोड़ना है, कितना लहू लुहान वहाँ पे होता है, डॉक्टर ने देखना होता है। इसलिए डॉक्टर की सबसे पहली क्या चीज़ है, उसका दिल मजबूत होना चाहिए। ऐसे भी लोग हैं जो पट इंजेक्शन दूसरे के लगता है, घबराहट उनको होने लग जाती है। ऐसा डॉक्टर तो नहीं हो सकता ना। तो इसका दिल मजबूत होना चाहिए। और स्ट्रॉन्ग माउंट ऑफ, उसके बाद strong mount of moon, medical stigma on the mount of Mercury होना चाहिए। वो माउंट ऑफ मरकरी में मेडिकल स्टिग्मा क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। अब चलते हैं, आपको प्रैक्टिकल दिखाते हैं। यहाँ पे ये आपका मेंटल प्लान है, ये आपका मेंटल प्लान है जो इसको हम बोलते हैं। तो इसके बाद आपका ये डॉक्टर का मैंने आपको सारा बता दिया है। और इसको सबसे पहले मरकरी का माउंट अच्छा होना चाहिए, बृहस्पति का माउंट अच्छा होना चाहिए। और उसके बाद मेंटल एंड प्रैक्टिकल वर्ड, ये बुध का मेंटल एंड प्रैक्टिकल वर्क उसको बढ़िया आना चाहिए। ये माउंट जो है, ये उंगलियां सीधी रहनी चाहिए, बढ़िया होती हैं, इंटेलेक्ट होती है। ये जो माउंट ऑफ मून है, mount of moon, mount of Mars और मरकरी अच्छे होने चाहिए, ये जो मेंटल वर्ड है। और इसके बाद well formed line of fate and sun, sun line भी अच्छी होनी चाहिए और फेट लाइन भी अच्छी होनी चाहिए। स्ट्रॉन्ग माउंट ऑफ मून, ये जो मून का माउंट है काफ़ी स्ट्रॉन्ग, बिना किसी बहुत ज़्यादा लाइनों के, बहुत ज़्यादा निशानों के, प्लेन और उभरा, नॉर्मल उभरा हुआ होना चाहिए। Medical stigma on the mount of Mercury, ये medical stigma mount of Mercury से जो ये लाइनें ऐसे मरकरी के माउंट के अंदर घुस रही हैं, ये एक मेडिकल स्टिग्मा है जो दिखाता है कि ये जो इंटेलिजेंट इंसान है ये डॉक्टर बन सकता है, ये डॉक्टर बन सकता है। ये इस बात की निशानी होती है। डॉक्टर का हाथ देखोगे उसमें ये लाइनें आपको वहाँ पे मिलेंगी।
तो उसके बाद इंजीनियर की बात करते हैं हम। Next profession is engineer. Engineer और डॉक्टर में क्या फ़र्क होता है आपको बताता हूँ। डॉक्टर भी लाइक होता है, डॉक्टर भी इंटेलिजेंट होता है और इंजीनियर भी इंटेलिजेंट होता है, लेकिन डॉक्टर और इंजीनियर में दोनों में फ़र्क होता है। नंबर दोनों को ही बहुत लेने पड़ते हैं, पढ़ाई दोनों को ही बहुत करनी पड़ती है, प्लस टू के बाद तैयारी दोनों को ही बहुत धूमधाम से करनी पड़ती है, तब जाके अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिलती है, तब जाके अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिलती है। तो इसके लिए सबसे पहला बात यह है कि डॉक्टर और चार्टेड अकाउंटेंट, डॉक्टर और इंजीनियर में कोई फ़र्क आ गया, थोड़ा सा मैकेनिकल करना, इंटेलिजेंट तो रखना है। ए मार्स जुपिटर कॉम्बिनेशन, मंगल और जुपिटर का कॉम्बिनेशन, क्योंकि जो इंजीनियर है first he is technical, then he is he is engineer of electronics, he is engineer of mechanical, he is engineer of auto, he is engineer of electronics, जो मर्जी बोल सकते हैं हम। लेकिन फर्स्ट वो इंजीनियर है, मैकेनिकल है, उसका ब्रेन मैकेनिकल होना चाहिए। मार्स एंड जुपिटर कॉम्बिनेशन वहाँ पे होने चाहिए। A engineer is a professional practical practitioner of technology and qualified to apply scientific knowledge to solve technical, social and economic problems. An efficient engineer has the following combination. सबसे पहले मंगल का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, दूसरा स्क्वेयर एंड स्पैचुलेट फिंगर होनी चाहिए उनकी, हाथ भी स्क्वेयर और स्पैचुलेट होना चाहिए। जो मेहनती हाथ होता है, स्पैचुलेट भी हाथ मेहनती होता है, स्क्वेयर भी हाथ मेहनती होता है, वो दोनों के होना चाहिए। Headline ending on the mount of Mars, जो हेडलाइन है वो मंगल के माउंट के ऊपर होगी तो वो थकता नहीं है इंसान, उसमें मंगल के सारे गुण होते हैं, एनर्जी लेवल पूरा होता है। एक इंजीनियर के अंदर यदि एनर्जी लेवल होगा, वो रफ और टफ होगा, तो उसको कई बार गर्मी में खड़ना पड़ता है, कई बार धूप में खड़ना पड़ता है जहाँ धूल उड़ती है, कई बार उसको रफ एनवायरनमेंट में खड़ना पड़ता है, कई बार इंडस्ट्री की तीखी आवाज़ सुननी उसको पड़ती है, कई बार ऐसी जगह होता है जहाँ पे पानी होता है। तो इसके लिए वो चाहिए कि उसको स्पैचुलेट या स्क्वेयर हैंड उसके पास होना चाहिए। हेडलाइन मंगल के पर्वत के ऊपर आके होगी तो रफ एंड टफ होगा, उसको एनवायरमेंटल चेंजेस का असर उसके पे ऊपर नहीं आएगा। वेल रेड प्रैक्टिकल वर्ड, जो बुध वाला माउंट है वो और बुध के साथ जो चंद्रमा का माउंट है, वहाँ तक अच्छे पर्वत होने चाहिए, विदाउट किसी डिस्टर्बेंस के होने चाहिए। उसका क्या मतलब है, उसने लॉजिक से बात काम करना होता है।
इंजीनियर को हर काम में चैलेंज मिलता है और वो लॉजिक से उसको हल करता है। ये आप उसकी वर्किंग को समझो पहले, फिर आपको palmistry करनी आसान हो जाएगी। अर्दी हैंड ग्राउंड से टिका होना चाहिए। अर्दी हैंड का मतलब होता है कि वो एकदम से अचानक से कोई डिसीजन नहीं लेता, बहुत ही प्रोज एंड कॉन्स करने के बाद अच्छे जो इंजीनियर होते हैं, एक अच्छा डिजाइन भी बनाना हो तो कई कई दिन लगा देते हैं, कुछ नया कुछ करना हो तो उसको बहुत लॉजिक के साथ करते हैं। वो एक हवा वाला हैंड नहीं कर सकता, लॉजिक वाला ही करेगा। Well formed line of fate and sun, वो तो होनी चाहिए ज़रूर इसके भी। तो इसको मैं आपको प्रैक्टिकल में लेके जाता हूँ। अब देखिए, ये जो हमने पहली बात बोली कि मंगल का पर्वत और बृहस्पति का पर्वत, ये दोनों अच्छे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, दोनों अच्छे हैं। और उसके बाद एक मिनट एक मिनट दो, उसके बाद दो नंबर है आपका कि जो well developed mental and practical world, mental and practical world जो बुध का पर्वत है वो और चंद्रमा का पर्वत है जो मेंटल एंड प्रैक्टिकल वर्ल्ड को डिनोट करता है, वो आपके पास होना चाहिए। तीसरा जो है well formed line of fate and sun, fate और सन की जो लाइंस हैं वो बढ़िया होनी चाहिए, ए क्लास होनी चाहिए। और उसके बाद ये देखो आप, ये फेट लाइन है, ये बढ़िया है, ये भी बढ़िया है। और चार नंबर है स्ट्रॉन्ग माउंट ऑफ मून, ये जो माउंट ऑफ मून है ये स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और उसके बाद अर्दी हैंड, अर्दी हैंड जो होता है वो स्पैचुलेट या जो स्क्वेयर हाथ होता है वो अर्दी हैंड होता है। Well formed line of fate and sun हो गया। और headline ending on the mount of Mars, ये जो हेडलाइन है मंगल के माउंट के ऊपर आके गर्म खत्म हो होती है। तो ये क्या है, इसका मतलब एनर्जी, एनर्जी। और ये दिमाग की रेखा है, मन की रेखा है। जब मंगल के पास आ गई, मंगल is mechanical, mechanical, तो इसका बेंट ऑफ माइंड क्या हो गया, मैकेनिकल हो गया। क्योंकि मंगल रिप्रेजेंट्स मार्स, मार्स जो है वो रिप्रेजेंट्स मैकेनिकल माइंड। और उसके बाद वेल प्रैक्टिकल वर्ड, जो प्रैक्टिकल वर्ड है ये प्रैक्टिकल वर्ड है आपका।
ये प्रैक्टिकल वर्ड है। यहाँ पे मंगल और बुध का साथ हो गया, जहाँ पे मैकेनिकल को अप्लाई किया जाता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि यदि ये उंगलियां स्पैचुलेट हो जाएं, स्पैचुलेट ऐसी होती हैं जो ऊपर से छोटी, ये साइड से बड़ी, ये स्पैचुलेट है, इसका ये सेंटर जो है बड़ा होता है, ये स्पैचुलेट है। स्क्वेयर वो होती है जो ऊपर से स्क्वेयर है, ऐसे होती हैं, तो ये टिप होती है, ये स्क्वेयर है, स्क्वेयर है, ये स्पैचुलेट है। जब ये क्या है, ये मेहनत है, मेहनत। चंद्रमा का मंगल के, चंद्रमा की रेखा का मंगल के ऊपर जाना मतलब रफ टफ मैकेनिकल सोच वाला व्यक्ति, ठीक है। तो ये चीजें आ जाती हैं। अब इसमें कंप्यूटर प्रोफेशनल आगे है। कंप्यूटर प्रोफेशनल, आपको कंप्यूटर प्रोफेशनल की तरफ ले जाते हैं। A computer professional is a person working in the field of information and technology. A successful computer professional will have the following combination on his palm. क्या क्या होना चाहिए? एक तो वो बुध तो उसका अच्छा होना चाहिए यदि कंप्यूटर प्रोफेशनल है। शुक्र का उसके साथ कॉम्बिनेशन होना चाहिए, और जो हैंड है कोनिकल होना चाहिए। क्यों होना चाहिए कोनिकल? क्योंकि कंप्यूटर प्रोफेशनल को बहुत से लॉजिक लगाने पड़ते हैं, बहुत से लॉजिक लगाने पड़ते हैं। हर स्टेप पे लॉजिक है कंप्यूटर का। आप और मैं जैसे छोटे छोटे जो कंप्यूटर प्रोफेशनल नहीं है, यदि आप में से कोई कंप्यूटर प्रोफेशनल बैठा है तो कोई मैं उसको नहीं कह रहा, जैसे मेरे जैसे व्यक्ति ने पहले कंप्यूटर देखा नहीं था कभी, पढ़ाई में कोई कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं किया था, और जो बाद वाली ज़िंदगी पैंतालीस साल के बाद ज़िंदगी में कंप्यूटर आया, उसको सीखने के लिए कोई टीचर नहीं था उस समय, ज़िंदगी उस एज में कंप्यूटर सीखना बड़ा मुश्किल था। तो हम लोगों ने खुद ही हाथ पैर मार के जो कंप्यूटर थोड़े बहुत सीखे, अपने अपने काम के लिए हो गए। अभी भी कोई प्रोफेशनल काम तो हम लोग नहीं कर सकते। तो उसके लिए क्या था, जिसका कोनिकल हैंड है वो ओल्ड एज में भी कंप्यूटर सीख गया। आज भी ऐसे लोग हैं बैंकों में, ऑफिस में ऐसे लोग हैं जो कंप्यूटर को हाथ ही नहीं लगाते, चाहे उनकी ज़रूरत भी है। जो जिनके ऊपर जिनकी स्पैचुलेट उंगलियां हैं वो कंप्यूटर नहीं सीख सीखते ज़्यादा, वो मोटा मोटा काम करते हैं, मैकेनिकल काम कर सकते हैं, हार्ड काम कर सकते हैं। तो इसलिए कोनिक हैंड चाहिए। Airy hand with conic fingers, जो अब एरी हैंड है, एरी राहु को रिप्रेजेंट करता है, राहु को रिप्रेजेंट करता है। Airy hand with conic finger, वो कौन सा हाथ होगा जिसका वीनस वाला हाथ भी होगा, राहु वाला भी होगा, जो नीचे से तो थोड़ा सा चौड़ा होगा, ऊपर को थोड़ा तंग होता जाता है, और उंगलियां भी कोनिक होती हैं। लॉजिक लगाने के लिए बड़ा काम आता है। वेल डेवलप्ड मेंटल वर्ड, जो उसका मेंटल वर्ड है वो बहुत अच्छी तरह से डेवलप होना चाहिए और well formed line of fate, उसकी लाइन ऑफ फेट अच्छी होनी चाहिए, हर प्रोफेशन में अच्छी होनी चाहिए। Fate line starting from the mount of moon, उसका इमेजिनेशन के लिए उसकी जो फेट लाइन है वो माउंट ऑफ मून से स्टार्ट होनी चाहिए। अब इसको दिखाते हैं आपको। ये नंबर एक है। नंबर एक, मरकरी का माउंट जो है वो अच्छा होना चाहिए, शुक्र का माउंट अच्छा होना चाहिए। नंबर दो, कोनिकल हैंड होना चाहिए। कोनिकल हैंड इसको दिखाया गया आपको, ये इसका मुंह भी इधर को कर दिया, इसका इस फिंगर का मुंह भी कर दिया और इसको थोड़ा छोटा कर दिया, तो वो आपका कोनिकल हैंड हो गया। और मैं आपको बताऊं, ये जैसे फिंगर, ये नॉर्मल स्केच था वो इधर जा रहा था, तो इसको यहाँ से ऐसे कर दिया, ये फिंगर कर दी, और ये भी इधर को जा रही थी, इधर से इसको कर दिया, तंग कर दिया, और हथेली भी ऐसे ही तंग होती चले जाए तो तो ये कोनिकल हैंड बन जाता है। इसका भी ऐसे हथेली तंग होती चली जाए तो ये कोनिकल हैंड हैंड बन जाएगा। तो कोनिक हैंड होना चाहिए। Airy hand with conic fingers, जो ऐसा ही हाथ नीचे से थोड़ा सा कम चौड़ा, ऊपर से यहाँ से सेंटर चौड़ा, बीच में से ऐसे ऐसे होता जाए, वो एरी हैंड कहलाता है। उसके साथ कोनिकल फिंगर हो तो बहुत बढ़िया है। वेल डेवलप्ड मेंटल वर्ड, ये जो मेंटल वर्ड है आपका, ये जो हमेशा चंद्रमा उसमें होना चाहिए और बृहस्पति की फिंगर का इसमें बहुत बड़ा रोल होता है। यहाँ देखिए, ये बृहस्पति, ये चार नंबर यहाँ है। बृहस्पति की फिंगर जो है बहुत सीधी, बहुत बढ़िया, वेल डेवलप्ड होना चाहिए। और उसके बाद जो चंद्रमा है, वो चंद्रमा का माउंट भी अच्छे से साफ सुथरा होना चाहिए, वो वेल डेवलप्ड माउंट ऑफ जो हमारा मेंटल मेंटल वर्ड कहलाएगा। Well formed line light line of fame fate जो चंद्र पर्वत से स्टार्ट होती है, ये चंद्र पर्वत से स्टार्ट होने वाली लाइन है और और अच्छी है, साफ सुथरी है, तो ये बंदे को कंप्यूटर इंजीनियर में ले जाती है, कंप्यूटर की तरफ उसका ध्यान ले जाती है। तो आगे है एक वकील की या जज की कुंडली। तो वकील या जज जो होते हैं वो बृहस्पति प्रधान होते हैं, चाहे वो वकील है चाहे जज है, बृहस्पति के एरिया में आते हैं। इसलिए बृहस्पति की उंगली बढ़िया होनी चाहिए, बृहस्पति का पर्वत होना चाहिए बढ़िया। Judge and lawyer is a public officer with a authority to decide cases in the court of law. He is learned in the law, which is the system of rules of the conduct established by the government of country. A success in this field comes with the following combinations. सबसे पहले जुपिटर और मरकरी। मरकरी इंटेलिजेंसिया का कारक है, जज को इंटेलिजेंट भी होना पड़ता है, लॉ के साथ well versed, he should be well versed with the law. Jupiter एक अथॉरिटी होता है, एक जज का सिंबॉलिक कार का प्लैनेट है और उसमें डिवाइन ग्रेस होती है। जुडिशरी के नेचुरल गुण बृहस्पति में मौजूद होते हैं। वेल फॉर्म्ड स्क्वेयर हैंड, पूरा स्क्वेयर हैंड जो है जजेस के लिए बहुत अच्छा होता है। बैलेंस पर्सनैलिटी होती है। जिस जज की अपनी पर्सनैलिटी बैलेंस्ड होगी और लोगों को न्याय भी बड़े तरीके से देगा। An influence line rising on the mount of Jupiter with well developed mount of Jupiter. एक इन्फ्लुएंस जो है लाइन है यहाँ से निकलनी चाहिए और वो होनी चाहिए। Strong line of fate and Mercury, Budh की रेखा भी स्ट्रांग होनी चाहिए, फेट लाइन भी स्ट्रांग होना चाहिए। Strong and clear headline, headline बहुत साफ सुथरी होनी चाहिए ताकि वो अपना काम करते हुए, चाहे वो वकील है चाहे जज है, कभी शेक ना हो, कभी डिस्टर्ब ना हो, कभी ड्यूअलिटी में ना फंस जाए कि ये अच्छा है वो अच्छा है, उससे वो अच्छा काम नहीं कर पाता। तो अब मैं इसको थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। नंबर एक, मरकरी का माउंट और बृहस्पति का माउंट बड़ा क्लियर होना चाहिए। मरकरी का माउंट और बृहस्पति का माउंट, ये मरकरी का माउंट है और ये बृहस्पति का माउंट है, बड़े क्लियर होने चाहिए। नंबर दो, वेल फॉर्म्ड स्क्वेयर हैंड है, ये देख सकते हैं आप, ये इसको पूरा स्क्वेयर हैंड बनाया गया है। ये देखो, ये स्क्वेयर हैंड बनाया है। तो ऐसा स्क्वेयर हैंड जो नीचे से भी चौड़ा है, ऊपर से भी चौड़ा है, सेंटर से भी उसकी जो विड्थ है वो बराबर है। और नंबर तीन है इन्फ्लुएंस लाइन, जो ये छोटी छोटी रेखाएं हैं ये इन्फ्लुएंस लाइन है, इसको इसने हेडलाइन के साथ जोड़ा हुआ है। देखो ये लाइन है, ये लाइन है वो, लेकिन मैं यहाँ आपको ड्रा करके दिखाता हूँ। बृहस्पति के सेंटर से ये लाइन आई और आपकी हेडलाइन से जुड़ गई। इसका मतलब क्या है, आपका जो मन है वो डिवाइन ग्रेस के साथ जुड़ गया, नॉलेज के खजाने के साथ जुड़ गया, जस्टिस के खजाने के साथ जुड़ गया, जस्टिस के द्वारा इन्फ्लुएंस हो गया आपका मन कि जो करना है ठीक करना है। और उसके बाद आता है strong line of fate, strong line of Mercury, ये दोनों हो गई हैं। और उसके स्ट्रॉन्ग क्लियर हेडलाइन, ये हेडलाइन बिल्कुल क्लियर है, कभी फैसला करते हुए डगमगाएगा नहीं बंदा, ड्यूअलिटी में नहीं आएगा, घबराएगा नहीं, किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं आएगा। तो ये कॉम्बिनेशन है जजेस के। तो अब बारी आती है astrologer, पामिस्ट, जो आप बनने जा रहे हैं, वो आप अपने अपने हाथ देख के देखना कि आप कितने बड़े astrologer बनने वाले हैं, कितना आप नाम कमाने वाले हैं, ये आप देखना। An astrologer who practice foretelling the future of a person through the study of the person's horoscope and the and a palmist who practice foretelling of future of a person through the study of the person's palm in perfect in his profession with the following combinations. जो बृहस्पति और बुध एक बृहस्पति, एक astrologer या एक पामिस्ट वही कामयाब है जो बहुत ही तानदेही से, बहुत ही कंसंट्रेशन से, बहुत ही स्वच्छता से अपने सब्जेक्ट के हाथ को पढ़ने की कोशिश करता है या उसकी हॉरोस्कोप को देखने की कोशिश करता है। इसका मतलब क्या हो गया? He should be intelligent one. आपने सुना होगा बचपन में, अभी भी सुना होगा, जनरली पंडितों को विद्वान कहा जाता है। जो astrologer हैं वो किसी सभा में बैठते हैं तो जो वहाँ पे माइक पे कोई वक्ता बोलने आता है वो हमेशा एस्ट्रोलॉजर्स को या पामिस्ट को, जो लोगों का फ्यूचर बताते हैं, उनको विद्वान के नाम से पुकारता है। तो विद्वान पंडित जी या विद्वान जो भी कहे कोई, ये एक ऐसा विषय है जिसके बारे जिसको जानने वाला विद्वान कहलाता है। लोग समझते हैं कि इसको बहुत ज्ञान है, होता भी है, ऐसा नहीं है। हमारे धार्मिक ग्रंथों का ज्ञान, हमारे बहुत बढ़िया बढ़िया इतिहास का ज्ञान एक astrologer को और पामिस्ट को होता भी है और होना चाहिए भी। इसके लिए बृहस्पति की बहुत ज़रूरत है, बृहस्पति के डिवाइन ग्रेस की बहुत ज़रूरत है, बृहस्पति के आशीर्वाद की बहुत ज़रूरत है और बुध की बहुत ज़रूरत है। बृहस्पति और यदि बुध का कॉम्बिनेशन आपस में होगा, दोनों के माउंट अच्छे होंगे तो व्यक्ति के पास डिवाइन ग्रेस भी होगी और इंटेलिजेंसिया भी होगा। A Mercury with a strong line of intuition, एक जो लाइन ऑफ इंट्यूशन होती है वो उसके पास, मरकरी वाले के पास होनी चाहिए। A mystic cross on the palm, जो हेडलाइन और हार्ट लाइन के बीच में एक छोटा सा क्रॉस होना चाहिए, चाहे वो जुड़ा हुआ हो चाहे ना हो, इस बात का कोई मतलब नहीं है, but cross should be there. Ring of Solomon on the mount of Jupiter, Brihaspati की उंगली के नीचे रिंग ऑफ सोलोमन जरूर बना होना चाहिए, जो उसकी इंटेलिजेंसिया को बताता है। Well well mount of Jupiter, sun and Mercury. सूर्य ज्योतिष का कारक है, सूर्य भगवान ने ही ज्योतिष दुनिया को सिखाया है, इसलिए सूर्य की कृपा के बिना ज्योतिष अच्छा नहीं चल सकता। बुध और सूर्य बृहस्पति तीन यदि माउंट आपके अच्छे हैं तो आप एक अच्छे astrologer, अच्छे पामिस्ट बन सकते हैं। The sign of fish at the end of point of the life line, life line जहाँ ख़त्म होती है वहाँ पे एक मछली का निशान हो तो इंसान बढ़िया astrologer बनता है। अभी आपको दिखाता हूँ सिम्टम। सबसे पहले नंबर एक, बुध का जो पर्वत है, ये बुध का पर्वत है, ये भी डेवलप्ड है।
और बृहस्पति का पर्वत भी डेवलप्ड है। ये तो नंबर एक हो गया। नंबर दो हो गया Mercurian with a strong line of in intuition. ये जो चंद्रमा के पर्वत से कोई लाइन जाती है, जो चंद्रमा के पर्वत से कोई लाइन जाके जो बुध के पर्वत में चली जाती है, वो इंट्यूशन की लाइन मानते हैं उसको, लाइन ऑफ इंट्यूशन। क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आप जब बोल जाते हैं आपको पता चलेगा, अभी थोड़े बन जाओ, astrologer पामिस्ट बन जाओ, आप बोलोगे यार मैंने क्या कहाँ से बोला, व्यक्ति हाँ हाँ कर रहा है और आपको अचानक ही पता चल गया कि ये बात बोलनी है, आप बोल देते हो और कुछ नहीं है। वहाँ पे इंट्यूशन काम करती है। इंट्यूशन एक बहुत बड़ी साइंस है जो आपके दिमाग से जुड़ी हुई बात है। आपका दिमाग में वो क्षमता आ जाती है, एक astrologer एक पामिस्ट के दिमाग में वो क्षमता आ जाती है, वो अपने क्लाइंट की भावना को समझता हुआ, उसके हालात को समझता हुआ कुछ ऐसी भविष्यवाणी कर देता है जिसका कहीं किताबों में जोड़ नहीं होता, लेकिन वो सच्ची होती है। वो उसी को मिलती है जो अध्यात्म करता है, जो astrologer या पामिस्ट भगवान के लिए थोड़ा सा प्रार्थना करता है, मन को टिका के रखता है, उसको एक इंट्यूशन पावर मिलती है। या जिसके चंद्रमा आठवें घर में होता है उसको भी डिवाइन ग्रेस होती है इंट्यूशन पावर की, तो वो मिलता है। ये जो चंद्रमा आठवें घर में होता है, बृहस्पति का साया चंद्रमा के ऊपर होता है, ऐसे हाथों में लाइन ऑफ इंट्यूशन भी जरूर होती है, लाइन ऑफ इंट्यूशन भी जरूर होती है। चंद्रमा और बृहस्पति का आपस में मेल कराती है ये लाइन ऑफ इंट्यूशन। तो इसके साथ आगे आएगा मिस्टिक क्रॉस। ये मिस्टिक क्रॉस है, ये मिस्टिक क्रॉस, ये जो दो लाइनें हैं, ये हार्ट लाइन है, ये हेड लाइन है। इसके अंदर कहीं भी एक ऐसा क्रॉस, ये मिस्टिक क्रॉस है, ये भी मिस्टिक क्रॉस है। यदि कोई लाइन पूरी तरह से आपस में जुड़ जाती है, ये भी मिस्टिक क्रॉस है। लेकिन क्रॉस होना चाहिए, चाहे वो जुड़ा हुआ हो चाहे ना जुड़ा हुआ हो, इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्रॉस होना चाहिए। रिंग ऑफ सोलेमन, जो ये बृहस्पति की उंगली है, ये इसके नीचे आपके रिंग बना होता है। देखो आप अपने हाथों में देखो, किसी किसी के ना यहाँ पे एक आईसी बनी होती है रिंग, ये रिंग ऑफ सोलेमन है। यदि मैं आपको बृहस्पति की उंगली ऐसे बना के दिखाऊं कि ये तो मैंने बना दी है आपकी बृहस्पति की उंगली, भाई ये तो यहाँ काम कर रही है, इसके नीचे आपको ऐसा एक और चीज़ दिखाई देती है, this is ring of Solomon, और वो भी यहाँ पे होना चाहिए जो ये चार नंबर आपको दिखा रहा है। पांचवा number well developed mount of Jupiter, sun and Mercury, ये सूर्य का माउंट है, ये बुध का माउंट है और ये बृहस्पति का माउंट है। तीनों ही अच्छे से उभरे हुए, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, ऐसा लगे कि गद्देदार हाथ है, इतना बस इतना ही उभरे हुए होना चाहिए। तो साइन ऑफ फिश जो है, fine sign of fish generally यहाँ पाया जाता है।
जनरली हम साइन ऑफ फिश जो है यहाँ देखते हैं उसको, ये ऐसा ऐसा होता है। लेकिन यदि आप बहुत उच्च कोटि के पंडित हैं तो आपकी हेडलाइन के नीचे या आपकी लाइफ लाइन के नीचे, लाइफ लाइन के लिए नीचे साइन ऑफ फिश बन जाता है। आपके यदि नहीं बना तो बन जाएगा धीरे धीरे, जितना पढ़ाई करते जाओगे साइन ऑफ फिश उतना ही स्ट्रांग होता जाएगा। तो ये आपके लिए एक Astrology के प्रोफेशन की चर्चा की है हमने। और इसके बाद आता है बैंक ऑफिसर का प्रोफेशन। जो बैंक ऑफिसर का प्रोफेशन है ये भी सेम तरह का ही प्रोफेशन है जैसे चार्टेड अकाउंटेंट का है, लेकिन थोड़ी सी बातें हैं इसमें। बैंक लिक्विड कैश को डील करता है, फाइनेंस को डील करता है। यहाँ से इंटेलिजेंट तो उसको भी होना चाहिए। A a person with a on bank bank behalf on officer authority of a legal a person is capacity and employees and entitled to agree of to a become bank and sign who a bank document is entitled officer with the following combination. सबसे पहले उसको इंटेलिजेंट तो होना चाहिए, इंटेलिजेंट उसका अधिकार है, वो उसको यदि नहीं होगा तो खता खाएगा, इंटेलिजेंट उसको होना ही चाहिए। नंबर एक इंटेलिजेंट होना चाहिए, मरकरी और जुपिटर का माउंट अच्छा होना चाहिए, वे वेल डेवलप्ड मेंटल वर्ड होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। दूसरा well formed Mercury finger, Mercury line, Mercury की फिंगर और मरकरी की लाइन अच्छी बनी होनी चाहिए, स्पेचुलेट एंड एरी हैंड होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत मेहनत करनी पड़ती है। Fate line starting from the life line, तो ये होना चाहिए कॉम्बिनेशन। अब मैं आपको इसको बड़ा करके बताता हूँ क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। देखो सबसे पहले हमने देखा a Mercury and Jupiter mount, ये आपका ठीक, ये भी दोनों ठीक हैं, okay. Well developed mental word, well developed mental word का मतलब क्या हो गया? बृहस्पति। ये बृहस्पति की उंगली सीधी, सटीक, साफ सुथरी होनी चाहिए। ये बृहस्पति की ऊपरी जुपिटर फिंगर, जुपिटर फिंगर ये मेंटल वर्ड के लिए है। और well formed Mercury finger and Mercury line, ये बुध की उंगली सीधी होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए, और बुध की यदि रेखा है तो अच्छी होनी चाहिए, और बुध का पर्वत अच्छा होना चाहिए। Spatulate and airy hand, airy hand आपको बताया था कि नीचे से थोड़ा सा तंग होता जाता है, ये तंग होने की दिखाई गई है, इस इस तरफ से भी थोड़ा सा तंग होगा, एरी हैंड हो। और स्पैचुलेट, यहाँ पे स्पैचुलेट फिंगर होना चाहिए, मेहनती, क्योंकि फाइनेंस में बहुत मेहनत है, बैंक में तो बहुत ज़्यादा मेहनत है।
ये लोग नौ नौ बजे तक, दस दस बजे तक जो ऑफिसर हैं काम करते हैं बैठ के, इनके ऊपर बर्डन बहुत रहता है। Sense of responsibility spatulate finger देती है। Fate line starting from the life line, इनकी लाइफ लाइन जो फेट लाइन होती है ये जनरली लाइफ लाइन से स्टार्ट होती है। ये देखो, ये लाइफ लाइन से स्टार्ट हुई फेट लाइन है। तो ये था बैंक ऑफिसर का। इसके बाद आती है बारी एक टीचर के प्रोफेशन की। Teacher, a teacher has an authority to provide education to to children and adults at a school or any other place to form education, the uh, formal education. The combination including the profession of the teachers are, सबसे पहले बृहस्पति और बुध, एक देव गुरु एक राक्षस गुरु। Well developed mount of Brihaspati and Mercury, moon and sun, क्योंकि चंद्रमा इमोशंस भी होने चाहिए टीचर में, अथॉरिटेटिव भी होना चाहिए टीचर, ये चारों के चारे बराबर होनी चाहिए, मेहनती होना चाहिए टीचर, स्पेचुलेट हैंड होना चाहिए। Influence line from the headline goes to the mount of Brihaspati. Headline से कोई इन्फ्लुएंस लाइन बृहस्पति के माउंट तक जानी चाहिए ताकि उसके दिमाग में जो है ना गुरु तत्व भर जाए, उसके दिमाग में एस्थेटिक सेंस भर जाए, उसके दिमाग में जिम्मेदारियां बढ़ जाएं कि मैंने अपने स्टूडेंट्स को के लिए हार्ड वर्क करना है, काम करना है। Well formed line of fate, sun and Mercury, fate line अच्छी होनी चाहिए, सूर्य लाइन अच्छी होनी चाहिए और बुध लाइन भी अच्छी होनी चाहिए। टीचर को तभी रिस्पेक्ट मिलती है जब उसकी सूर्य लाइन अच्छी होती है। Squares on the mount of Jupiter, mount of Jupiter के ऊपर स्क्वेयर बने हों तो एक अच्छा टीचर बनता है। अब ये देखो, ये टीचर का है। सबसे पहले मरकरी का माउंट और बृहस्पति का माउंट, नंबर दो सूर्य का माउंट। सूर्य की रेखा बड़ी अच्छी है और फेट लाइन बड़ी अच्छी है। तो उसके बाद ये देखो, माउंट ऑफ बृहस्पति से एक लाइन निकलती हुई हेडलाइन को मिलती है, ऐसे ये ऐसे दिखाई गई है, यहाँ भी ऐसे दिखाई सकते हैं। और fate line, good line, हर फेट लाइन और सूर्य रेखा, बुध की रेखा बहुत अच्छी है और mount of Luna is very nice. तो ऐसा इंसान बहुत अच्छा टीचर बनता है। यहाँ पे देखो ये स्क्वेयर बना हुआ है। आप अच्छे टीचर्स की पहचान है, किसी अच्छे टीचर को जिसकी आप रिस्पेक्ट करते हैं देखोगे उसके यहाँ माउंट पे स्क्वेयर जरूर बना होगा। आशा करता हूँ आज का ये लेक्चर प्रोफेशन के ऊपर आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया तो कृपया शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.